हेलो एवरीवन, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब, क्या हाल चाल है आप सबके। तो आज मैं आपके साथ छोटी सी वीडियो लेके आई हूँ और tutti fruti की, जो आजकल बड़ी आसानी से बन जाती है घर में। और ये बनेगी तरबूज से, जो हम छिलके फेंक देते थे तो आजकल उसको हम यूज़ कर रहे हैं। तो मैंने कई बार बना चुकी हूँ घर में, तो मैंने सोचा आपके साथ भी आज शेयर कर देती हूँ। ये मैंने रात को बनाई है, मतलब क्योंकि इसको थोड़ा रखना पड़ता है, तो मैंने सोचा अभी बना लेते हैं। तो इसको हमने छील लिया है छिलके को, और रेड वाला पार्ट ज़्यादा वाला डार्क वाला इसको हमने छील लेना है ऊपर से भी, और रेड वाला पार्ट भी छील लेना है, छिलका भी। तो इसको बारीक बारीक टुकड़े कर लेने हैं, जैसे आपने मतलब पीस बनाने हैं मोटे या पतले, तो मैंने ऐसे कर रखे हैं। तो इसी तरह मैं सारे पीसेस काट लूँगी और हम बनाएंगे आज tutti fruti, और बहुत अच्छी बनती हैं। तो मैंने काफ़ी बार बना चुकी हूँ घर में, तो छोटी सी वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो ये कट चुके हैं। तभी एक बर्तन में हम पानी लेंगे जिसमें ये थोड़ी सी डूब जाएं, और इसको हम गर्म कर लेंगे पानी को, और पानी में इसको हमने सात से आठ मिनट तक पकाना है। और ये मैंने डाल दिए गर्म पानी में। बहुत ही आसान है, जल्दी से बन जाती है घर में, कोई भी बना सकता है। तो ये सात आठ मिनट तक इसमें हम पकाएंगे। देखिए ये उबाल आ चुका है इसमें। अब मैं इसको ड्रेन कर लूँगी पानी को सारे को, और छन्नी में निकाल के मैंने पानी को निकाल लिया। देखो कितनी भाप निकल रही है। तो एक कटोरी मैंने पानी लिया है, जितना आपने पानी लेना है उससे आधी आपने चीनी लेनी है। तो एक कटोरी भर के मैंने पानी लिया है, आधी कटोरी मैंने चीनी ली है, और इसको हम अच्छे से उबाल लेंगे। इसको हमने चाशनी नहीं बनाना है, तार वाली नहीं बनाना है, बस नॉर्मल सा इसको हमने उबालना है चीनी को। फिर उसमें हमने ये तरबूज को डाल देना है, तरबूज के छिलकों को डाल देना है। तो इसे हम तीन से चार मिनट तक पकाएंगे। तीन चार मिनट बहुत होता है। फिर इसको हम कटोरियों में निकाल लेंगे। देखिए कितना गरम गरम है। तो इसको हम निकाल लेंगे। रात भर ये रहेंगे भीगे हुए इसी कटोरियों में। तो इसमें मैंने कलर लिया है, ये कलर ले लिया मैंने रेड, जो जलेबी का कलर होता है। तो ये बहुत आसानी से मिल जाता है, गांव में भी मिल जाता है। ये मेरे पास था पहले से, तो इसलिए मैंने एक्स्ट्रा जो है कलर ख़रीदा नहीं है, ये घर में था। तो दूसरा भी मैं ये लूँगी, देग वाला होता है जो चावल में डालते हैं हम, तो ये भी था मेरे पास। तो इसको भी हमने येलो कलर तैयार हो जाएगा। तो ये रात भर अभी रहेंगे इसमें ही, और सुबह इसका पानी हमने जो है जो बचा हुआ है इसको ड्रेन करके फिर हम इसको सुखा लेंगे।
तो ये देखिए कलर तैयार हो चुके हैं, एक रेड है, एक येलो। और इसको हमने ड्रेन कर लिया सुबह और इसको सुखा लिया हमने, तीन से चार घंटे मैंने इसको सुखाया तो ऐसी बन गई हैं। तो आप पीसेस मोटे भी रख सकते हैं। तो देखिए कितनी अच्छी tutti fruti बन चुकी है। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।